Hello everyone, how are you all? I hope you all are safe at your place. Welcome to the channel Physics Junction by T K Khural, जहाँ पर आपको फिजिक्स के टॉपिक्स बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से कराए जाते हैं। साथ ही आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं ताकि आपको टॉपिक से रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी ना रहे। हमारा जो आज का टॉपिक होगा वो होगा applications of total internal reflections. TIR हम ऑलरेडी कर चुके हैं और इसकी हमने एक्सपेरिमेंटल डेमोन्स्ट्रेशन भी की है और उसके बाद जो लास्ट इसका पार्ट बचता है वो एप्लीकेशंस का बचता है। इसके अंदर चार पांच एप्लीकेशंस दी गई हैं, बट जो मेन एप्लीकेशन है आपकी वो है optical fibres की। तो मैं आपको ब्रीफली जो एप्लीकेशन है इसकी जो स्टार्टिंग की वो मैं आपको बता देती हूँ। उसके बाद हम ऑप्टिकल फाइबर करेंगे अच्छी तरह से। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ब्रिलियंस ऑफ डायमंड। सबसे फर्स्ट डेफिनेशन जो फर्स्ट एप्लीकेशन है इसका यूज़ होता है, जैसे आपने डायमंड देखा हो अगर या फिर आपने आ, कभी सुना हो कि उसके अंदर शाइन बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। वो शाइन किसकी वजह से होता है? टोटल internal reflection की वजह से होती है। क्यों होती है? जो हमारे पास डायमंड है वो बेसिकली तो एक स्टोन ही होता है, बट उसकी कट जो उसकी कटिंग होती है, उसके एंगल्स के थ्रू जो कटिंग होती है उसमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस लगते हैं, जिस वजह से जो डायमंड है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव सेल आउट होता है। इसके पीछे रीज़न क्या है कि हमारे पास जो डायमंड की कटिंग है वो इस तरह से उसके जैसे एजेस बनाए जाते हैं इस तरह से, ताकि जो लाइट है जब उसके ऊपर इंसिडेंट हो तो वो उसके अंदर मल्टीपल रिफ्लेक्शंस हो और जिसकी वजह से हमारे पास जो वो डायमंड है वो हमें शाइन करता हुआ दिखाई देता है। डायमंड की भी बेसिकली क्या होता है, जब आप उसको लाइट में देखते हैं तब भी वो शाइन करता है, बट अगर आप अगर आप अपने रूम की लाइट को ऑफ कर दोगे उसके बाद भी अगर आप वो डायमंड को देखोगे तब उसके अंदर आपको शाइन दिखाई देती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि डायमंड में क्या होती है, एक तरह की अलग तरह से एंगल्स के थ्रू कटिंग की जाती है उसकी, उसको प्रॉपर एक शेप दी जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है जब लाइट उसके ऊपर इंसिडेंट होती है तो वो उसके अंदर जब उस जो उसके अंदर जो हमारे पास कटिंग्स हो रखी है उसके शार्प एजेस से जब वो स्ट्राइक करती है तो वहाँ पे मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होती है और वो जो लाइट है उस डायमंड से बाहर नहीं आ पाती, क्योंकि उसकी कटिंग ही इस तरह से की जाती है, उसके एजेस ही इस तरह से बनाए जाते हैं कि वहाँ पे मल्टीपल रिफ्लेक्शंस हो। एक वॉल से टकराती है वहाँ पे जो डायमंड के अंदर लाइट जो है एक वॉल से टकराएगी, दूसरी पे जाएगी, फिर तीसरी पे जाएगी, फिर चौथी पे जाएगी, ऐसे करते करते उसके अंदर मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होती हैं, जिसकी वजह से हमें जो डायमंड है वो शाइन करता हुआ दिखाई देता है और उसकी कटिंग की वजह से ही हमें जो डायमंड है इतना एक्सपेंसिव मिलता है। सेकेंड एप्लीकेशन क्या है इसकी, shining of an air bubble in water. Water के अंदर आपने एक एयर बबल को देखा होगा कि वो शाइन करता हुआ हमें दिखाई देता है। ये किसकी वजह से होता है? TIR की वजह से ही होता है, क्योंकि जब लाइट उसके अंदर एंटर करती है तो क्या होता है, उसके अंदर मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होती हैं, जिसकी वजह से हमें जो वो एयर बबल है शाइन करता हुआ दिखाई देता है।
एक हमारे पास जो इसका एग्जांपल है मेन वो है मिराज। मिराज कैसे फॉर्म होता है? ये हमारे पास जब समर सीजन्स होते हैं बेसिकली ये डेजर्ट्स होते हैं, वहाँ पे हमें जो ये मिराज है, मिराज क्या होता है बेसिकली एक सपोज करो एक पैसेंजर है, कोई पास कर रहा है डेजर्ट में से, बट उसके पास पीने के लिए पानी नहीं है, और या फिर आप ये बोल सकते हो कि जो हमें इमेज है उस, अगर हमारे पास पोंड है उस एरिया में कहीं आसपास और वो काफ़ी डिस्टेंस पे है, बट जो लाइट की वजह से जो रिफ्लेक्शंस होती हैं वो उसकी जो इमेज है वो हमें वो पहले ही दिखाई देती है। मीन्स जो पैसेंजर है उन्हें ऐसा लगता है कि हमारे पास हमारे कुछ ही डिस्टेंस में एक पोंड है या तालाब है, पानी है, नदी है, और वो ये सोचता है कि हम जाके फटाफट से पानी ले लें, पर जैसे ही वहाँ पे पहुँचते हैं वहाँ पे कोई पोंड नहीं होता, कुछ नहीं होता। ऐसा किस लिए होता है? हमें ये एक तरह से भ्रम होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो लाइट है उसकी रिफ्लेक्शन की वजह से वो जो पोंड है उसकी इमेज पहले ही फॉर्म हो जाती है, उसकी वर्चुअल इमेज बेसिकली फॉर्म हो जाती है, जिसकी वजह से हमें मिराज दिखाई देता है और ये स्पेशली आपको डेजर्ट्स में ही देखने को मिलता है। सेकेंड है हमारे पास totally reflecting glass prism. Prism आपने अगर आपका ये जो प्रैक्टिकल होता है प्रिज्म से रिगार्डिंग है, प्रैक्टिकल आपके पास ग्रेजुएशन में आता है, वहाँ पे आप पूरा स्टडी करोगे। प्रिज्म के अंदर क्या होता है, हम लाइट फॉल करवाते हैं, उसके ऊपर आपको मल्टीपल वहाँ पे इमेजेस दिखाई देती हैं, मल्टीपल आपको जो रिफ्लेक्शंस है, रिफ्लेक्शंस है उसके अंदर दिखाई देती हैं। ये जब प्रैक्टिकल आप परफॉर्म करोगे तब आप इस पॉइंट को अच्छी तरह से समझ सकते हो। जो प्रिज्म होता है उसके अंदर बेसिकली बहुत सारी रिफ्लेक्शंस होती हैं, जब उसके ऊपर लाइट लाइट जो है वो इंसिडेंट होती है, वो हमारे पास किसकी वजह से ये होता है, टोटल internal reflections की वजह से ही होता है। उसी की वजह से ही हमें क्या है, जो जो मल्टीपल रिफ्लेक्शंस है उस प्रिज्म के अंदर हमें दिखाई देती है। अब हमारा जो लास्ट मेन पॉइंट है वो है OPTICAL FIBRES का। OPTICAL FIBRES बेसिकली क्या होते हैं, अगर आपने देखा हो, अपने आपने सभी बच्चों ने अपनी डेली लाइफ में OPTICAL FIBRES देखे हैं कि हमारे पास पाइप्स होते हैं बहुत सारे, ठीक है। ये सपोज करो हमारे पास ये बेस होता है, इसके अंदर बहुत, इसके अंदर एलईडीज लगी होती हैं, इसके अंदर एलईडीज लगी होती है और यहाँ पे हमारे पास ये पाइप्स होते हैं जिसमें से क्या करती है, जब ये लाइट एलईडी लाइट जलती है तो इन पाइप्स के थ्रू हमें क्या है लाइट दिखाई देती है इनके एंड्स के ऊपर भी। आपने ये ज़रूर देखा होगा, OPTICAL FIBRES ये होते हैं, ये जो पाइप्स लगे होते हैं जिसके अंदर लाइट ग्लो करके हमें यहाँ पे पॉइंट्स पे दिखाई देती है, या फिर आपको मल्टीपल लाइट्स दिखाई देती है एलईडीज की वजह से। वो किसकी वजह से होती है कि जो लाइट है इन फाइबर्स में से पास होके हमें दिखाई देती है। इसके पीछे की वर्किंग क्या होती है, ये तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है। इसके पीछे की वर्किंग क्या होती है, OPTICAL FIBRES जो है उसको हम बेसिकली यूज करते हैं जब लॉन्ग डिस्टेंसेस होते हैं हमारे पास, काफ़ी किलोमीटर्स का जब डिस्टेंस होता है तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, जो सिग्नल्स होते हैं उन्हें ट्रांसमिट करने के लिए OPTICAL FIBRES का यूज करते हैं। ठीक है, सिग्नल्स को ट्रांसमिट करने के लिए हम OPTICAL FIBRES का यूज करते हैं। ये बेसिकली हमें एज अ गाइडेड मीडियम काम करता है। हमें जो डायरेक्शन है उसे गाइड करने के लिए हम बेसिकली OPTICAL FIBRES का यूज करते हैं। जो OPTICAL FIBRES हैं इसके अंदर तीन हमारे पास मेन पार्ट्स होते हैं। ठीक है, सबसे पहले क्या है, ये हमारे पास होता है कोर, ये हमारा फर्स्ट पार्ट है। इसके बाद हमारे पास ये इसका एक और पार्ट होता है जिसे हम बोलते हैं क्लैडिंग। ये है हमारे पास क्लैडिंग। देन हमारे पास क्या होता है, इसके बाद एक और हमारे पास ये बड़ा पार्ट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, बफर कोटिंग बोलते हैं हम इसको। ठीक है, ये है हमारा एक बड़ा सा पार्ट इसके पीछे। ये तीन फंक्शंस होते हैं जो बेसिकली इसके तीन पार्ट्स होते हैं। इसे हम बोलते हैं कोर, इसे हम बोलते हैं क्लैडिंग और इसे हम बोलते हैं बफर कोटिंग। बफर कोटिंग। इनकी क्या क्या फंक्शनिंग होती है, कैसे ये वर्क करते हैं। सबसे पहले तो देखो, जो कोर है हमारे पास, ये पार्ट, ये क्या है हमारे पास एक सिलेंड्रिकल पार्ट होता है जो कि बना होता है high quality of glass, silica या फिर प्लास्टिक, इन तीनों में से किसी एक मीडियम का बना होता है। और हमने ले लिया कि इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो म्यू वन है। हमने ये ले लिया कि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन। और ये जो कोर होता है इसका डायामीटर कितना होता है, ten micron to the ten ten micron से हंड्रेड माइक्रोन्स के बीच में इसकी वैल्यू है, जिसका डायमीटर की वैल्यू जो है वो लाई करती है। उसके बाद सेकंड पार्ट हमारे पास आता है ये क्लैडिंग। क्लैडिंग बेसिकली क्या होता है, ये जो कोर की जो सराउंडिंग्स होती है, जो कोर की सराउंडिंग्स, ये बेसिकली कोर की ही सराउंडिंग है, किससे बनी होती है ये हमारे पास, या तो ग्लास की बनी होगी या फिर प्लास्टिक की बनी होगी। ये कोर की ही क्या एक तरह से जैकेट का काम करती है ये कोर की। और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है तो हमारे पास mu two is less than mu one होना चाहिए। इसके लिए ये कंडीशन एप्लीकेबल होगी। ठीक है, इसके लिए एक कंडीशन होगी कि म्यू टू जो है वो लेस होगा as compare to mu one. Mu one और म्यू टू यहाँ पे क्या है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को दिखा रहे हैं। म्यू वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है कोर का और म्यू टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है क्लैडिंग का। जो क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो लेस होना चाहिए as compare to that of core. Then हम बात कर लेते हैं, और बेसिकली हमारे पास जो OPTICAL FIBRES होते हैं उसके लिए म्यू वन की वैल्यू हमारे पास होती है वन पॉइंट फाइव टू और जो म्यू टू है उसकी वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर एट। यहीं से हमें पता चल रहा है कि ये इनके लिए हम जो ये वैल्यूज इसीलिए डिसाइड करते हैं क्योंकि ये होनी चाहिए, तभी हमारे पास जो इसकी वर्किंग है, फंक्शनिंग है, वो सही तरीके से हो पाएगी। देन हम बात कर लेते हैं बफर कोटिंग की। जो कोर और क्लैडिंग होता है, ये कोर और क्लैडिंग जो है हमारे पास OPTICAL FIBRES के, ये किससे एनक्लोज होते हैं, एक प्लास्टिक के जैकेट से। ये हमारे पास जो जैकेट है ये प्लास्टिक की जैकेट है जिसे हम बफर कोटिंग बोलते हैं।
ठीक है। और ये क्या है हमारे पास, एक स्ट्रेंथ हमें प्रोवाइड करता है, हमारे ऑप्टिकल फाइबर को एक सेफ्टी प्रोवाइड करता है। और जो बंडल होता है ऑप्टिकल फाइबर्स का उसे हम बोलते हैं लाइट पाइप। वो जो लाइट पाइप जो मैंने आपको स्टार्टिंग में एग्जांपल दिया था वो वही है, लाइट पाइप्स उनको बोलते हैं। अब इसकी वर्किंग क्या है हमारे पास, जो ऑप्टिकल फाइबर्स की वर्किंग होती है वो पूरी तरह से TIR के ऊपर बेस्ड होती है। उसका जो फिनोमिना है किसके ऊपर बेस्ड होता है, टोटल internal रिफ्लेक्शंस के ऊपर बेस्ड होता है। हमारे पास जो लाइट है, जब वो एक, ये हमारे पास एक पाइप है, मैं एक सिंगल पाइप का एग्जांपल लेके चल रही हूँ, ये हमारे पास बहुत ही फाइन पाइप्स होते हैं हमारे पास, वो जो ऑप्टिकल फाइबर्स के पाइप्स होते हैं बहुत ही ज़्यादा फाइन पाइप्स, बहुत ही बारीक, बहुत ही पतले होते हैं, ठीक है। हमने सपोज कर लिया कि ये हमारे पास एक ऑप्टिकल फाइबर्स का, फाइबर का पाइप है, इसके एक एंड से हमने क्या किया, लाइट को इंसिडेंट करवाया बहुत ही कम एंगल से, ठीक है। जैसे ही लाइट क्या करेगी, इस फाइबर के अंदर एंटर करेगी तो वहां पे क्या होंगी, रिफ्रैक्शन होंगी, ठीक है, रिफ्रैक्शन होनी स्टार्ट होंगी और ये क्या करेगी, कोर और क्लैडिंग की इंटरफेस के ऊपर स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देगी एट एन एंगल। जो इंसिडेंट एंगल होगा इसका वो कितना होगा, greater than its critical angle, ठीक है, उसके ऊपर स्ट्राइक करेगी। जैसे ही उसके ऊपर स्ट्राइक करेगी तो हमारे पास क्या होगी, रिफ्लेक्ट बैक हो करेगी, लाइट जो है वो कोर के अंदर रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, जो लाइट है वो जिगजैग पैटर्न के अंदर वहां पे ट्रेवल करना स्टार्ट कर देती है। हमने सपोज किया कि ये हमारे पास वो ऑप्टिकल फाइबर का पाइप है एक, उसके अंदर यहाँ से लाइट एंटर की, उसके अंदर सबसे पहले यहाँ पे क्या होगी, रिफ्रैक्शन होगी, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगी, उसके अंदर रिफ्रैक्शन होगी। तो इस तरह से वो मूव करते करते पहले यहाँ पे टकराई है, then ऐसे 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 इस तरह से करके एक जिगजैग पैटर्न को फॉलो करेगी और इसके अंदर ही मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होनी स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। इसी के अंदर मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होनी स्टार्ट हो जाएंगी, जिसकी वजह से हमारे पास जो लाइट है उसी जो पाइप है उसी के ही अंदर रह जाती है और वो हमें क्या करती है, as a glow, as a spot की तरह हमें इसके दूसरे एंड पे भी दिखाई देती है। ये हमारे पास वर्किंग होती है ऑप्टिकल फाइबर्स की। और यहाँ पे ऑलमोस्ट किसी भी तरह का एनर्जी का लॉस नहीं होता है, लाइट का लॉस नहीं होता है, क्योंकि एक लाइट एक साइड से लाइट एंटर कर रही है और दूसरी साइड से यहाँ पे लाइट निकल रही है। एक बार मैं दोबारा एक्सप्लेन कर देती हूँ। ऑप्टिकल फाइबर्स हमारे पास बेसिकली क्या होता है, हमारे पास तीन पार्ट्स के ऊपर इसकी फंक्शनिंग डिपेंड करती है। बेसिकली हमारे पास जो ऑप्टिकल फाइबर्स है उसे हम यूज करते हैं लॉन्ग डिस्टेंसेस के लिए, हम एज अ ट्रांसमीटर की तरह हम इसको यूज करते हैं सिग्नल्स को uh, पहुंचाने के लिए, एज अ गाइडेड मीडियम काम करता है ऑप्टिकल फाइबर्स। इसके अंदर तीन मेन पार्ट्स होते हैं, एक होता है हमारा कोर, सेकंड होता है क्लैडिंग, थर्ड होता है बफर कोटिंग। बफर कोटिंग।
जो कोर होता है, कोर हमारे पास कैसे वर्क करता है, ये हमारे पास एक सिलेंड्रिकल पाइप की तरह होता है, एक सिलेंडर होता है जो कि बेसिकली सिलिका, प्लास्टिक या फिर ग्लास का बना होता है और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है म्यू वन। ये जो मटीरियल जिस मटेरियल का बना होता है वो हाई क्वालिटी का मटेरियल होना चाहिए। कोर का डायमीटर है वो टेन, टेन माइक्रोन से हंड्रेड माइक्रोन्स के बीच में उसकी वैल्यू लाई करती है। सेकेंड पार्ट हमारा आता है क्लैडिंग का। क्लैडिंग क्या होती है हमारे पास एज अ जैकेट वर्क करती है। किसकी जैकेट होती है? एज अ कोर की एज अ जैकेट वर्क करती है। इसको क्या करती है, इसकी सराउंडिंग्स में प्रेजेंट होती है और ये बेसिकली किससे बनी होती है, ग्लास या फिर प्लास्टिक की बनी होती है। अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम म्यू टू लेके चलते हैं तो म्यू टू is less होना चाहिए as compare to that of mu one, ठीक है। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होना चाहिए एज कंपेयर टू कोर। अब हम बात करते हैं बफर कोटिंग की। बफर कोटिंग क्या है, कोड और कोर और क्लैडिंग की एज अ जैकेट की तरह वर्क करेगा। प्लास्टिक जैकेट होती है हमारे पास जो क्या करती है, इसको स्ट्रेंथ और सेफ्टी प्रोवाइड करती है। किसको, कोर क्लैडिंग को स्ट्रेंथ और सेफ्टी प्रोवाइड करती है। और इसे हम क्या बोलते हैं, लाइट पाइप भी बोलते हैं। ऑप्टिकल फाइबर को हम लाइट पाइप भी बोलते हैं। इसकी वर्किंग कैसे होती है, जब हम एक एंड से लाइट को इंसिडेंट कराते हैं तब क्या करती है, वो बहुत ही छोटे एंगल से क्या करेगी, रिफ्लेक्शंस करनी स्टार्ट कर देती है उस पाइप के अंदर। फिर उसके बाद क्या होता है, जो लाइट है वो क्या करेगी, स्ट्राइक करती है कोर और क्लैडिंग की इंटरफेस के ऊपर। कोर और क्लैडिंग की इंटरफेस के ऊपर वो क्या करेगी, स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देगी। अब यहाँ पे जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो ग्रेटर होना चाहिए as compare to that of critical angle, और वहाँ से क्या होगा, वो जो लाइट है रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी कोर के अंदर, और इस तरह से जो लाइट है एक जिगजैग पैटर्न फॉलो कर लेती है, जिसकी वजह से हमें क्या कर, होता है, इसके पाइप के दूसरे एंड पे भी हमें जो लाइट है उसका स्पॉट दिखाई देता है। और हमारे पास यहाँ पे ऑलमोस्ट किसी भी तरह का लाइट का लॉस नहीं होगा on the both sides of the optical fibre. इसके ऑप्टिकल फाइबर की बहुत सारी एप्लीकेशंस है। सबसे फर्स्ट एप्लीकेशन क्या होगी, इसे हम यूज करते हैं सिग्नल्स को ट्रांसमिट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी का जो या फिर इंटेंसिटी का लॉस नहीं होता है। सेकेंड है इसका use, optical fibres are used in the manufacturing of medical instruments. Medical instruments को मैन्युफैक्चर करने के लिए, बनाने के लिए हमारे पास ऑप्टिकल फाइबर्स की नीड होती है। थर्ड पॉइंट है हमारा टेलीकम्युनिकेशन में अपने सिग्नल्स को ट्रांसमिट करने के लिए, अपने जो सिग्नल्स हैं उन्हें दूसरे सिग्नल्स दूसरों तक पहुंचाने के लिए हम ऑप्टिकल फाइबर्स का यूज करते हैं। Then हम इसको यूज करते हैं फोटोमेट्रिक सेंसर्स के अंदर। सेंसर्स के अंदर भी इसका यूज होता है और लास्ट में हम इसको यूज करते हैं लिक्विड की रिफ्रैक्टिव इंडिसेस को मेजर करने के लिए भी हम ऑप्टिकल फाइबर्स का यूज करते हैं। तो ये थे हमारा छोटा सा टॉपिक। इसी के ही साथ टोटल internal reflection हमारा कंप्लीट खत्म हो जाता है टॉपिक। ऑप्टिकल फाइबर जो इसकी एप्लीकेशन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको समझ में आई होगी I hope. तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thanks for watching.